हेलो फ्रेंड, आपको हमारे चैनल में स्वागत है। आज हम आपको बनाने वा, बताने वाले हैं फ्रेंड कि नमकीन कैसे बनाते हैं। तो हम बहुत सिंपल तरीके से आपको नमकीन बना के दिखाएँगे। तो ये देखिए, मैंने एक कटोरी बेसन ले लिया है और दो आलू है, जो आलू को हम इसमें कद्दूकस कर लेंगे। और ये बहुत सिंपल है फ्रेंड, एकदम बाज़ार जैसा आप नमकीन घर में ही बना के खा सकते हो, बाज़ार से बेहतर घर में ही बना सकते हो फ्रेंड, और वो भी एकदम कम पैसे में, और वो भी सिर्फ दो चीज़ में फ्रेंड। ये एकदम टेस्टी और एकदम कुरकुरी और एकदम क्रिस्पी नमकीन आप तैयार कर सकते हो। तो इसमें हम थोड़ा नमक डालेंगे, लाल मिर्चा पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा हम हल्दी डालेंगे, थोड़ा सा मैंने उसमें बेकिंग पाउडर डाला है फ्रेंड, थोड़ा सा कि नमकीन खस्ता होने के लिए। अब अच्छे से हम इसको डो बना लेंगे, मिक्स कर लेंगे अच्छे से। बेसन और आलू को अच्छे से मिक्स कर ले फ्रेंड, कि इसमें लम्स नहीं रहना चाहिए। और जो आप नमकीन बनाओगे वो आपकी नमकीन दम क्रिस्पी होना चाहिए। और एक बार बना के खाओगे फ्रेंड, ये दम आप बाज़ार से लाना भूल जाओगे। बाज़ार जैसा आप घर में ही हेल्दी और टेस्टी नमकीन घर में ही बना सकते हो, वो भी दम ताज़ी नमकीन। और वो भी देखिए फ्रेंड, दम एक कटोरी एक कटोरी में मैंने इतनी सारी नमकीन बना के आपको दिखाएँगे। और वो भी आपको ना आपको मशीन की ज़रूरत है, ना आपको कोई ढांचे की ज़रूरत है फ्रेंड। आप बोतल में ही हम कैसे बना रहे हैं तो आप मेरा वीडियो शुरू से पूरा देखें और फ्रेंड एंड तक वीडियो देखें, वीडियो बीच में ना छोड़ें, वीडियो पूरा देखें। तो ये देखिए मेरा ऐसा आपको डो बनाना है। डो में देखिए एकदम लम्स नहीं पड़ रहा है, आपका डो दम ऐसा ही चाहिए, ना ज़्यादा पतले होना चाहिए ना ज़्यादा थोड़ा गाढ़े। ये मैंने थैली ले लिया है। तो एक थैली आपके पास जो भी थैली हो फ्रेंड, नमक की थैली हो चाहे आपके पास बेसन की थैली हो, तो वो थैली ले लें और उसमें डो को डाल लें। अब देखिए मैं आपको बोतल दिखा रही हूँ, यह बोतल है फ्रेंड, ये दस रुपये की पेप्सी का बोतल है। तो मैंने ये बोतल रखा था, इसमें ढक्कन में देखिए मैंने छेद भी कर लिया है, तो इसे आपको छेद कर लेना है। अब इसमें हम डो डालेंगे। अगर आप गिलास से डालोगे फ्रेंड तो पूरे आपके बोतल में लग जाएँगे, तो इसलिए मैंने थैली यूज किया। ये देखिए आराम से दम उसमें बोतल में जा रहे हैं, ना आपके बोतल गंदे होंगे। तो इस तरह के से आप डो को बोतल में डाल सकते हो। और देखिए फ्रेंड कितने आराम से चले गए, आपके हाथ भी गंदे नहीं हुए ना आपकी बोतल गंदे हुए, और आराम से इसमें चले जाते हैं। तो आप भी ऐसे ही ये थैली इस्तेमाल करें। तो अब हम इसमें ढक्कन लगा लेंगे और मैंने तेल गरम करने के लिए रख दिया है फ्रेंड। तो चलिए अब इसको हम फ्राई करते हैं नमकीन को।
तो देखिए फ्रेंड, मैंने ऑयल पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था। अब आपको इसको दबाना है, ये अपने आप ही देखिए हम नमकीन बाहर निकल रहे हैं और कितने अच्छे से निकल रहे हैं फ्रेंड। और एकदम कुरकुरे और टेस्टी नमकीन एकदम आप घर में ही बना सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता हो फ्रेंड तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारा खाना recipe कैसा लगता है। और ये आलू सेव जो भी है फ्रेंड, आप घर में ही बना के खाएँ। और अभी सावन का महीना चल रहा है फ्रेंड तो सावन का महीना में अगर आप एक टाइम भोजन खाते हो, चाहे एक टाइम आप एक आसना करते हो तो ऐसे घर में ही नमकीन बना के खाएँ और शुद्ध खाएँ फ्रेंड, क्योंकि बाहर में तो पता नहीं लोग कैसे बनाते हैं। तो आप अगर भगवान का व्रत रख रहे हो तो ऐसे ही घर में आप ये सिगार वाले नमकीन बना के खाइए और व्रत पूरा करिए फ्रेंड। और आप सबको सावन का महीना का ढेर ढेर शुभकामना फ्रेंड। सावन का महीना चल रहा है तो आप सबको मेरे तरफ़ से बहुत बहुत शुभकामना। तो ये देखिए फ्रेंड, अगर आपको नए नए वीडियो देखना है फ्रेंड तो बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा कि आपको हर नई नई वीडियो आने वाला हमारा मिल सके। और कमेंट में भी बताइएगा फ्रेंड कि आपको हमारा recipe और डिश कैसा लगता है। तो ये देखिए हमारे नमकीन दम बन के तैयार हो गया। तो इसमें हम थोड़े से चूड़ा ऐड करेंगे फ्रेंड। मैंने चूड़ा भी फ्राई करके रखा था। थोड़ा सा हम इसमें मूँगफली डालेंगे, डाल दिया है। अभी इसमें हम थोड़ा सेंधा नमक डालेंगे क्योंकि सावन का महीना चल रहा है फ्रेंड। तो सावन का महीना में आपको वो वाली नमक नहीं खाना है जो घर में आप यूज़ करते हैं। तो आपको इसमें सेंधा नमक ही डालना है। तो हम थोड़ा सा इसमें अब अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और हम इसमें अब सेंधा नमक डालेंगे फ्रेंड। ये सेंधा नमक है और थोड़ा सा हम इसमें लाल लाल मिर्चा पाउडर भी डालेंगे। और ये देखिए फ्रेंड, ये सिगार में ये जीरा, इसको जीरा पाउडर बोलते हैं, इसको जलजीरा बोलते हैं फ्रेंड। तो ये आप सिगार में खा सकते हो। ये दुकान में आराम से मिल जाती है, वो भी एक रुपये की आती है ये। तो इसको डालने से क्या है ना, आपके एकदम ये जो डिश बना रहे हो एकदम चटपटा और टेस्टी बनेगी। थोड़ा सा मैंने इसमें काली मिर्च डाला है, थोड़ा सा हम इसमें लाल मिर्चा पाउडर डालेंगे। ये सब आप अपने व्रत में खा सकते हो फ्रेंड और घर में ही बना के खाएं। और आपको अगर वीडियो अच्छा लगता है फ्रेंड तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। और नए नए वीडियो देखना है फ्रेंड तो आप, अगर आपको और अच्छे अच्छे खाना देखना है तो आप हमें कमेंट में बताएं फ्रेंड कि आपको और कौन सी recipe बना के दिखाएं। और सबको जितना हो सके फ्रेंड हमारा वीडियो शेयर करें।
तो ये देखिए फ्रेंड, हमारी कितनी अच्छी टेस्टी डम नमकीन बन के तैयार हो गई है। बाज़ार से बेहतर आप घर में ही बना के खाएँ, वो भी कम चीज़ में फ्रेंड, और कम पैसे में आप जो बाज़ार से नमकीन खरीद के लाते हो उतने पैसे में आप घर में ही बना के खा सकते हो और भी टेस्टी बना सकते हो फ्रेंड। तो ये देखिए मैंने आपको सर्व करके भी दिखा रही हूँ। तो चलिए फ्रेंड, आपको हमारा recipe कैसा लगता है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा और जितना हो सके फ्रेंड हमारा वीडियो शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड, हम फिर नए वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक से बाय फ्रेंड।